हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back our official YouTube channel youth competition time. साथियों, यूथ कंपटीशन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, एक नए ऑफिशियल अपडेट और एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आ रहे हैं। जी हाँ साथियों, डेली मैं आप लोगों के लिए एक एक ऑफिशियल अपडेट लेकर के आता हूं। इसी तरह से एक आज ऑफिशियल अपडेट और आपके सामने लेकर के आया हूं, जो कि आपके टीजीटी पीजीटी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये साथियों आया कहां से है, एक एक चीज को हम एक एक फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस को यहाँ पे एनालिसिस करेंगे कि ये जो एडवर्टाइजमेंट इस बार आया है, ये एडवर्टाइजमेंट आया कहां से है, इसी एडवर्टाइजमेंट के बारे में हम बात करेंगे। साथियों, ये जो एडवर्टाइजमेंट आया है ये आर्मी से आया है। कहां से आया साथियों? तो ये आर्मी, आर्मी के स्कूल से आया है। कहां से आया है? तो आर्मी का जो स्कूल होता है उसी आर्मी के स्कूल से ये एडवर्टाइजमेंट आया है। देखिए, candidate are required to go through the this instructions carefully, means कह रहा है कि ये जो इंस्ट्रक्शंस दिया गया है आप उस इंस्ट्रक्शंस को क्या करेंगे, केयरफुली रीड करेंगे, केयरफुली पढ़ेंगे, एक एक चीजों को समझेंगे। General instructions for the candidates, अब जनरल इंस्ट्रक्शंस क्या दे रहा है और साथ ही साथ कह रहा है ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट ओएसटी सितंबर 2023 की भी बात कर रहा है। यहां पे जैसे कि हम लोग ओटीआर करा रहे हैं, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं, उसी तरह से ये किस चीज की बात कर रहे हैं, ये ओएसटी टेस्ट की बात कर रहे हैं। अब देखेंगे ओएसटी टेस्ट क्या होता है इनके लिए। तो देखिए जनरल रूल जो ये बता रहे हैं, इनके जनरल रूल को हम यहां पर देखेंगे। फर्स्ट जो जनरल रूल में कह रहा है कि आर्मी पब्लिक स्कूल एपीएस की जो हम बात करते हैं, क्योंकि ये वैकेंसी कहां से जारी की जा रही है साथियों, तो ये आर्मी से जारी की जा रही है। और ये जाहिर सी बात है जब आर्मी से जारी की जाएगी और जब पीजीटी वालों भाई साहब के लिए और जो टीजीटी वालों के लिए जारी किया जाएगा तो किसके लिए जारी किया जाएगा, तो आर्मी के जो स्कूल्स होते हैं उसी स्कूल्स में वैकेंसीज के लिए यहाँ पे जारी किया जा रहा है। कह रहा है army public school APS are located in the various cantonment and military stations. जाहिर सी पता है कि आपको कंटेनमेंट एरिया में आपको क्या देखने के लिए मिलता है, आर्मी का स्कूल देखने के लिए मिलता है अक्रॉस इंडिया, पूरे भारत में ही आपको देखने के लिए मिलता है। This schools, this schools are administered and managed by the local military authorities. जो लोकल मिलिट्री अथॉरिटीज होता है उसी लोकल मिलिट्री अथॉरिटी के द्वारा इनको क्या किया जाता है, संचालित किया जाता है, जो कि एफिलिएटेड किससे होता है, सीबीएसई बोर्ड से हमारा एफिलिएशन होता है और चलता है। A list of this schools is placed placed annexure number one. जब हम इनके एक नंबर के एनेक्सर को पढ़ेंगे तो एक एक नंबर के एनेक्सर को हम यहाँ पे क्या करते हुए चलेंगे, एक एक नंबर के एनेक्सर को इनको डिटेल में एनालिसिस करते हुए चलेंगे। अब देखिए साथियों यहाँ पे क्या बात कर रहा है, देखिए ध्यान से देखिएगा, अगर आप लोग छोड़ करके बीच में जाएंगे तो दुर्घटना आप ही लोगों के साथ घटेगा, इसीलिए ध्यान से इसको देखिए, एक एक इंफॉर्मेशन को अच्छे से जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक लोग आपको परेशान करते रहेंगे, कहेंगे कि ये भ्रम है, ये फॉर्म नहीं आया, ये आप लोगों के लिए धोखा आया है, ये भ्रम आया है। और मैं इसी भ्रम को दूर करने के लिए यहाँ पे आया हूं। साथियों ये यूथ कंपटीशन टाइम है और यूथ कंपटीशन टाइम आपका भ्रम यहाँ पे दूर करेगा। देखिए इसका रहा है एंड ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है साथियों, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट।
And online screening test will be conducted for the teacher under the various categories. This exact number of vacancies available in the respect of school will be announced by each school management through the advertisement publishing in the newspaper. जो यहाँ पे जो वैकेंसियां होती है न्यूज़पेपर में क्या किया जाता है, न्यूज़पेपर के माध्यम से कटिंग उसमें डाला जाता है और उसी कटिंग के माध्यम से आपको बताया जाता है कि इस स्कूल में इस जगह पे इतने नंबर ऑफ वैकेंसीज खाली है आर्मी स्कूल में, तो उसी की बात कर रहा है। साथ ही साथ कह रहा है कि post for the teachers in the various categories could be इधर इन रेगुलर और ऑफ फिक्स्ड टर्म, या तो रेगुलर टर्म पे आपको किया जाएगा या तो फिक्स्ड टर्म पे किया जाएगा। अब इन दोनों को भी हम देखेंगे कि ये रेगुलर टर्म क्या होता है और ये फिक्स्ड टर्म क्या होता है। इन दोनों टर्म्स को हम क्या करेंगे, डिटेल में एनालिसिस करेंगे बाय द टाइमिंग आगे। साथ ही साथ कह रहा है nature which shall be inform along with the announcement of vacancies the applicants appointments which fall in the category of regular will be liable to transfer in organization interest. साथ ही साथ आप सिलेक्शन के प्रोसीजर को देखिए कि यहाँ पे सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या बता रहा है। जो थर्ड नंबर के नंबर को आप ऑब्जर्व करेंगे, कह रहा है the selection of the teachers will be carried out as follow. अब किस प्रकार के फॉलोइंग से उनको कैरिड किया जाएगा, तो ए नंबर वाले की बात कर रहा है, कह रहा है ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट, जो कि ओएसटी की बात यहाँ पे कह रहा था। अभी हम लोग किसकी बात कर रहे थे, अभी हम लोग ओटीआर की बात कर रहे थे। जब यूपीएससी का फॉर्म फिल किया जा रहा था साथियों, तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की डिमांड की जा रही थी। उसी तरह से यहाँ पे ओएसटी की बात की जा रही है, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट की बात की जा रही है। अब हम इस चीज को भी देखेंगे कि ये क्या कह रहा है। अब यहां पे जब आप आएंगे तो यहां पे इन चीजों को देखेंगे। कह रहा है computer based online screening test will be held on 30 September 2023 and एक, एक अक्टूबर 2023। The test shall be conducted centrally and centrally online by the agencies identify HQ, AWES and ensure uniform qualifications of teacher in all army public school. ये एक यूनिफॉर्म क्वालिफिकेशंस डिमांड की जा रही है जो कि हर एक आर्मी पब्लिक स्कूल में, अगर आपको आर्मी पब्लिक स्कूल में पढ़ाने के लिए आप इच्छुक हैं, आप सोचते हैं कि वहां पे आप टीचर बनेंगे, तो आपके लिए ये करना जरूरी होगा। क्या? तो ये ओएसटी करना आपके लिए जरूरी होगा। साथ ही साथ कह रहा है, अब यहां पे हम दूसरा कलर ले लेते हैं क्योंकि ये भी खुद ही रेड है। कह रहा है दोस्त, किसकी बात कर रहा है? कह रहा है those who appear in the examination will be given a score card. जो भी इस एग्जामिनेशन में, किसके एग्जामिनेशन में, जो भी ओएसटी के एग्जामिनेशन में अपीयर होगा उनको क्या दिया जाएगा, उनको एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा, which shall be valid for life. ये आजीवन उनके लिए क्या होगा, वैलिड होगा। ये सबसे गुड पॉइंट और ये पॉजिटिव न्यूज आपके लिए है। जो भी पीजीटी किए हैं, जो भी टीजीटी किए हैं और जो केवीएस के टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए, अगर मिलिट्री में, अगर मिलिट्री स्कूल में वो पढ़ाना चाहते हैं तो उनके लिए ये इंपॉर्टेंट और वैलिड न्यूज है। कह रहा है which shall be valid for life, ये पूरे जीवन काल के लिए उनके क्या होगा, ये वैलिड होगा। साथ ही साथ कह रहा है passing the online screening test Is henceforth not mandatory, और साथ ही साथ कह रहा है कि दिस इज नॉट मैंडेटरी, ये मैंडेटरी भी नहीं है। अगर आप पास करते हैं तो अच्छी बात है, ये सर्टिफिकेट आपके पास आजीवन रहेगा। अगर नहीं भी पास करते हैं तो कोई भी बात नहीं, कह रहा है नॉट मैंडेटरी, ये मैंडेटरी भी नहीं है। क्या ओएसटी यहाँ पे कह रहा है कि अगर पास कर लेते हैं अच्छी बात है, नहीं पास करते हैं तो भी बहुत ज्यादा मैंडेटरी की बात नहीं कर रहा है, बात साफ साफ कर दिया। For appearing for the interview and evaluation of teaching skills and the computer proficiency, however after selection in the post of a teacher regular and fixed term. अब रेगुलर एंड फिक्स्ड टर्म को भी अभी हम आगे एनालिसिस करेंगे कि रेगुलर के बारे में क्या बता रहा है और फिक्स्ड टर्म के बारे में क्या बता रहा है। The candidate must pass the OTS as per the detail given below. अब उनको ओटीएस किस प्रकार से पास करना है। अब रेगुलर कैंडिडेट्स की अगर हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं साथियों, अगर हम रेगुलर कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो जो बात नहीं कर रहा था कि रेगुलर कैंडिडेट की बात कर रहा था और फिक्स्ड टर्म कैंडिडेट की बात कर रहा था, तो इसी दोनों कैंडिडेट्स की हम यहाँ पे बात करेंगे कि ये रेगुलर कैंडिडेट क्या होते हैं और फिक्स्ड टर्म कैंडिडेट क्या होते हैं। अब रेगुलर कैंडिडेट के अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें हैं तो कह रहा है within 2 year of being appointmented with a minimum overall raw score of 50% और 100 मार्क्स। यहां पे बता रहा है या तो 50% होगा या फिर 100 मार्क्स होगा। सेकंड वाले में कह रहा है फिक्स्ड टर्म कैंडिडेट की बात कर रहा है, कह रहा है within 1 year of being appointed with a minimum overall raw score of 40% या 80 मार्क्स यहां पे होगा। अब ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे किस चीज की बात कर रहा है, रेगुलर कैंडिडेट की और fixed term, fixed term candidate की बात कर रहा है। नोट यहां पर दिया है, For the candidate who have already qualified in OST, the above conditions will not apply except for those who will apply for the fixed term, for whom, whom the 40% pass, pass marks will be applied. जो 40% पास मार्क्स है वही 40% आपका पास मार्क्स यहाँ पे अप्लाई किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए कह रहा है बी वाले कॉलम को कह रहा है in addition to fresh candidate, किसकी बात करता है, जो फ्रेशर्स होते हैं। In addition to fresh candidate the following may also appear in the online screening test. ये भी क्या हो सकते हैं, ये भी ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट में हिस्सा ले सकते हैं। साथ ही साथ कह रहा है holder of score card who want to improve the scores, वो जो इन जो स्कोर को फिर से इंप्रूव करना चाहता है। सेकंड कह रहा है the desirous are upgrading themselves, for example candidate holding score card of TGT, देखिए यहां पे साफ साफ दे दे रहा है किसकी बात कर रहा है, टीजीटी, टीजीटी की बात कर रहा है, may now want to obtain a card for PGT having acquiring the additional qualification. इनके पास वो, अगर आप ओएसटी कर लेते हैं तो आपके पास क्या हो जाता है, टीजीटी के लिए और पीजीटी के लिए एक एडिशनल क्वालिफिकेशन हो सकता है। यहां पे एज सच इंफॉर्मेशन इनके द्वारा शेयर किया जा रहा है। अब इंटरव्यू के बारे में दिया जा रहा है जो कि अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है साथियों वहां पे हम चलेंगे और वहां पे एक एक चीजों को हम क्या करेंगे, एक एक चीजों को हम आपके लिए बताते हुए चलेंगे। अब देखिए साथियों, जो जिस चीज का आपको इंतजार था वही चीज मैं आपके लिए लेकर के आ गया।
अब देखिए हम पेन ले लेते हैं, कह रहा है क्वालिफिकेशंस क्राइटेरिया की बात करते हैं। दिस रिक्विड क्वालिफिकेशंस आर, अब क्या क्या क्वालिफिकेशन है ए वाले में देखिए, कह रहा है एजुकेशनल प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करता है। किसकी बात करता है? तो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगा और साथ ही साथ आपका प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगा, इन दोनों क्वालिफिकेशंस की बात कर रहा है। सीरियल नंबर की अगर हम बात करते हैं तो सीरियल नंबर वन, टू और थ्री की बात करते हैं। इसी तीन पोस्ट के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट किया जा रहा है। एक पीजीटी जिसको पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर के नाम से जानते हैं, एक टीजीटी ग्रेजुएशन के नाम से जानते हैं और एक पीआरटी ग्रेजुएशन के नाम से जानते हैं। इन तीनों लोगों की बात कर रहा है और इन्हीं तीनों के बारे में हम क्या करेंगे, डिटेल एनालिसिस करेंगे कि कहां पे कितने नंबर ऑफ पोस्ट को क्या किया गया है, जारी किया गया है। तमाम चीजों को हम यहां पे देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे। कह रहा है एग्रीगेट क्या कह रहा है, कह रहा है पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएशन पचास परसेंट की बात कर रहा है, इसमें स्टार लगा है और इसमें डबल स्टार लगा है। तो आप देख सकते हैं कह रहा है कि जो पीजीटी के टीचर बनेंगे, प्रोफेशनल टीचर बनेंगे, उनको पास क्या होना चाहिए, उनके पास बीएड होना चाहिए। क्या होना चाहिए साथियों? तो बीएड होना चाहिए। और एग्रीगेट कितना परसेंट, पचास परसेंट होना चाहिए। साथ ही साथ कह रहा है टीजीटी के लिए पचास परसेंट स्टार भी लगा है, बीएड इनके पास भी क्वालिफिकेशन होना चाहिए, पचास परसेंट मांग रहा है, एग्रीगेट पचास परसेंट। पीआरटी अगर ग्रेजुएशन की बात करते हैं ये पचास परसेंट मांग रहा है और साथ साथ में डबल स्टार यहां पे भी आपको शो हो रहा है। कह रहा है इनके लिए स्पेशल क्या कह रहा है, कह रहा है टू ईयर डीएलएड और बी और बीएड और candidate BEd can also apply the full time and conditional of six month PD PD PET bridged course from the NC NCTE, NCTE recognized, recognized institution and NCTE approves any institutions to conduct said courses within two years. कह रहा है कि आपके पास या तो बीएड होना चाहिए या फिर आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास डीएलएड होना चाहिए। अगर इस टाइप की चीजें हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि पचास परसेंट एग्रीगेट इसका भी हो रहा है, जो जोड़ हो रहा है पचास परसेंट एग्रीगेट इसका भी वेटेज रहेगा। अब आगे देखिए, आगे इसमें क्या कह रहा है, आगे इंफॉर्मेशन को आपने तीनों चीजों को देख लिया कि तीन चीज के बारे में यहाँ पे बता रहा है। अब यहाँ पे हम यहाँ पर देखेंगे ये एज रिलैक्सेशन की बात कर रहा है, जो कि अभी आप देख सकते हैं कि जो भी आर्मी का नॉर्म्स होगा है उसी आर्मी के नॉर्म्स के अकॉर्डेंस में यहाँ पे क्या कर रहा है, आपको एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। अब आप देख सकते हैं कि क्या एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। साथियों आगे चलते हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट और बेसिक इंफॉर्मेशन होना चाहिए वही इंपॉर्टेंट और बेसिक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मैं शेयर करता हुआ चलूंगा। अब देखिए साथियों, जो आपको ओएसटी करवाया जाएगा वो ओएसटी की बात कर रहा है कि किस प्रकार से ये होगा, इसका देख लीजिए एनेक्सर नंबर चार में ये लगा करके भी रखा गया है। देखिए अगर हम बात करते हैं तीस सितंबर को या फिर एक अक्टूबर को जो आपका होने वाला है, जो इनका एग्जामिनेशन होने वाला उसकी बात कर रहा है, तो मेथड की बात कर रहा है। The test will be conducted online in the MCQ format, means कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। क्या कराया जाएगा साथियों? तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। This question will be randomly generated from a subject specific question bank. A detailed blueprint of this question paper is given annexure number four. Means कि कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा, जब एनेक्सर नंबर फोर को हम ऑब्जर्व करेंगे तो at that time annexure number four के अंतर्गत आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर हम बात करते हैं सी वाले में एग्जामिनेशन सेंटर इसका कहां पर दिया जाएगा, तो कह रहा है list of examination centre will be available in the Register protocol, a tentative list of also be placed in annexure number 5। जब हम एनेक्सर नंबर 5 को ऑब्जर्व करेंगे एट दैट टाइम हमको पता चलेगा कि एग्जामिनेशन सेंटर इसका कहां कहां पे होगा। साथ ही साथ आगे हम यहाँ पे चलते हैं, आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि किस किस चीज के बारे में और बात यहाँ पे किया जा रहा है। देखिए फाइनल स्कोर कार्ड की बात कर रहा है, यहाँ पे कोई ऐसा सच इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। जो भी इंपॉर्टेंट चीज होगा साथियों उस इंपॉर्टेंट चीज को हम यहाँ पे आपके सामने रखेंगे। अब टाइमलाइन की बात कर रहा है कि रजिस्ट्रेशन किस कब होगा, इसका क्या होगा, जो आप कराना चाहते हैं, जो ओएसटी ये कराने की बात कर रहा है, तो रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं दस, 10 जुलाई 2023 से 10 सितंबर 2023 के लिए आप क्या करा सकते हैं, यहाँ पे ओएसटी करा सकते हैं। बी वाले की कहा था availability of admit card online की बात करें तो 20 सितंबर को आपका एडमिट कार्ड निकाला जाएगा। एग्जामिनेशन की हम बात करते हैं तो 30 सितंबर और एक, एक अक्टूबर को आपका एग्जामिनेशन ओएसटी के लिए करवाया जाएगा। साथ ही साथ पब्लिकेशंस ऑफ 23 अक्टूबर 2023 final result score card will be percentile, और जो भी आपका स्कोर कार्ड आएगा साथियों वो परसेंटाइल के अंतर्गत माना जाएगा, परसेंटाइल के अंदर, परसेंटाइल के बिहा पे आपका स्कोर कार्ड आएगा। आगे चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे ये साथियों ये जो एडवर्टाइजमेंट आता है बहुत ही लंबा चौड़ा इनका एडवर्टाइजमेंट होता है और लंबे चौड़े एडवर्टाइजमेंट को पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अब आप देखिए list of army public school दे रहा है, अब पूरा लिस्ट यहाँ पे आपके सामने रख दिया कि कहां कहां पे कौन कौन से आर्मी के पब्लिक स्कूल यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर रहा है। पूरा सीरियल नंबर आप देखेंगे तो 100 से ज्यादा यहाँ पे आर्मी पब्लिक स्कूल का लिस्ट दे रहा है, list of army public school, जो कि अभी मैं आपको बताने लगूंगा तो आपके लिए समस्या हो जाएगी। ये क्लस्टर 1 की बात कर रहा है, क्लस्टर 6 की बात कर रहा है, क्लस्टर 7, क्लस्टर 2 की बात कर रहा है, क्लस्टर 12 की बात कर रहा है। तो इसी टाइप के पूरे क्लस्टर्स बनाए गए और क्लस्टर्स में आपको देखने के लिए मिल रहा है कि कहां कहां पे आर्मी पब्लिक स्कूल्स आपके बना करके रखे गए हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। आगे ये पूरा स्कूल्स के बारे में दे रखा है कि कौन कहां कहां पे आर्मी पब्लिक स्कूल्स के बारे में यहां पे दे रखा है। आगे हम और भी डिटेल इंफॉर्मेशन को यहां पे एग्रीगेट करेंगे और जो कि आपके लिए एक एक इंफॉर्मेशन यहां पे क्या हो रहा है साथियों, एक एक इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। List of subject for the online screening test PGT level 1 की हम बात करते हैं। देखिए आपको वीडियो छोड़ करके नहीं जाना है, क्योंकि जगह अगर आप वीडियो छोड़ करके जा रहे हैं बीच से, अगर बीच बीच से देख रहे हैं तो गलती आप कर रहे हैं, क्योंकि मैं एक एक डिटेल इंफॉर्मेशन को आपके सामने रख रहा हूं। अब एनेक्सर नंबर 2 पे हम लोग आ गए हैं। जो एनेक्सर नंबर की बात कर रहा था कि आप जब एनेक्सर नंबर पे जाएंगे तो एनेक्सर नंबर 2 पे हम आ गए। कह रहा है list of subject for the online screening test at PGT level की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है साथियों? तो पीजीटी लेवल की बात कर रहा है। और पीजीटी लेवल में किस चीज की बात कर रहा है? तो यहां पे किसकी बात कर रहा है कि यहाँ पे जो पीजीटी लेवल की बात कर रहा है, कह रहा है क्लासिफिकेशन ऑफ स्ट्रीम्स की बात कर रहा है। अब कौन कौन से स्ट्रीम्स हैं, जैसे पहले में आप देखेंगे तो ह्यूमैनिटेरियन स्ट्रीम्स की बात कर रहा है, बी में आप देखेंगे साइंस स्ट्रीम की बात कर रहा है, सी में कॉमर्स स्ट्रीम की बात कर रहा है, और इसी तीन स्ट्रीम्स की बात कर रहा है। और ये तीन स्ट्रीम आपके लिए क्या है, ये तीन स्ट्रीम पीजीटी के लिए आपके लिए पीजीटी लेवल के लिए इंपॉर्टेंट है। सेकंड वाले में बात करते हैं sub classification of subject under each stream की बात करता है। ह्यूमैनिटेरियन स्ट्रीम्स की अगर हम बात करते हैं तो ह्यूमैनिटेरियन स्ट्रीम्स के अंतर्गत क्या क्या आता है, हिंदी कोर आता है, इकोनॉमिक्स आता है, हिस्ट्री आता है, जियोग्राफी आता है, पॉलिटिकल साइंस आता है, कंप्यूटर साइंस आता है और साइकोलॉजी आता है। आगे भी हम चलते हैं, आगे भी और भी देखते हैं कि क्या क्या इसमें पूछा जाता है।
जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया, पॉलिटिकल साइंस आता है, साइकोलॉजी आता है, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस आता है, होम साइंस आता है, मैथमेटिक्स आता है, फिजिक्स एजुकेशन आता है एंड फाइन आर्ट्स आता है। ये सभी के सभी आपके आ रहे हैं। बी वाले अगर हम पोर्शन की बात करते हैं तो देखिए बी वाले में क्या कर रहा है, आगे ऊपर चलते हैं और बी वाले को हम पूरा यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। बी वाले स्ट्रीम में क्या आता है, साइंस स्ट्रीम की अगर हम बात करते हैं तो साइंस स्ट्रीम में इनका फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा, बायोलॉजी आएगा, मैथमेटिक्स आएगा, कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस और biotechnology, psychology, physical education, fine arts and economics यहाँ पे दे रहा है। When we are going to talk about the commerce stream, तो कॉमर्स स्ट्रीम में आपको क्या यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है साथियों, economics, mathematics, accountancy, business study, computer science and information and informatic practices की बात यहाँ पे की जा रही है। बात ही बात कर रहे हैं common subject in all three streams की अगर हम बात करते हैं कि कॉमन सब्जेक्ट क्या होगा, तो नंबर वन पे इंग्लिश कोर रखा गया है, सेकंड पे इकोनॉमिक्स रखा गया है, थर्ड पे कंप्यूटर साइंस रखा गया है, फोर्थ पे इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस रखा गया और फिफ्थ पे मैथमेटिक्स रखा गया है। अगर हम बात करते हैं commerce offer subject in two stream की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइकोलॉजी, ह्यूमैनिटेरियन एंड साइंस की बात करता है, सेकंड में physical education, humanitarian and science की बात करता है, थर्ड में fine arts and humanitarian science की बात कर रहा है। और ये सभी के सभी पीजीटी के बिहाफ पे ये बात कर रहा है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं यहाँ पे क्या-क्या मांग रहा है। अब साथियों यहाँ पर देख लीजिए आपसे एसेंशियल क्वालिफिकेशंस क्या-क्या मांग रहा है, किसकी बात कर रहा है, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे क्या-क्या डिमांड कर रहा है। अगर हम सीरियल नंबर वन की बात करते हैं तो minimum qualification for the teacher in army public school की बात करता है, जो कि एनेक्सर नंबर थर्ड में आपको देखने के लिए मिल रहा है। लेवल की अगर हम बात करते हैं तो PGT eligibility for teaching class कहां से दे रखा है, तो क्लास नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक के, के टीचिंग के लिए आपको दे रखा है। साथ ही साथ कर रहा है नेम ऑफ द पोस्ट की अगर हम बात करते हैं तो पीजीटी की बात करता है, पीजीटी की बात करता है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन आप लोगों ने ऑलरेडी देख ही लिया था। Two year integrated post graduation MA और एमएससी कोर्स की बात कर रहा है, जो कि regional college, regional college of education of NCERT in concern subject से होना चाहिए और 50% एग्रीगेट होना चाहिए। साथ ही साथ कर रहा है बीएड और एमएड भी होना चाहिए। अगर इसमें से कोई एक अगर आप है बीएड भी है या तो बीएड मिनिमम तो आपका बीएड होना चाहिए, अगर आप मैक्सिमम है तो एमएड भी होना चाहिए। साथ ही साथ कर रहा है master degree from the recognise university with at least 50% marks आपने क्या किया होगा एट दैट टाइम आपने एग्रीगेट किया होगा। सीरियल नंबर की अगर हम बात करते हैं साथियों तो सीरियल नंबर में क्या दे रहा है, सीरियल नंबर सब्जेक्ट और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इन मास्टर डिग्रीज की बात कर रहा है। अगर हम फर्स्ट की बात करते हैं तो पीजीटी इंग्लिश की बात करते हैं, सेकंड में पीजीटी हिंदी की बात करते हैं, हिंदी और Sanskrit with Hindi as one of the subject at graduation level पे आपका होना चाहिए अगर यहाँ पे आर्मी पब्लिक में आप टीचर बनना चाहते हैं। थर्ड में कर रहा है पीजीटी इकोनॉमिक्स की बात करता है, इकोनॉमिक्स, अप्लाइड इकोनॉमिक्स और क्या कहते हैं बिजनेस इकोनॉमिक्स की बात कर रहा है। पीजीटी हिस्ट्री की बात करते हैं तो हिस्ट्री से आप पढ़े हो। पांचवें नंबर में पीजीटी जियोग्राफी तो जियोग्राफी से। पीजीटी अगर आपने पॉल साइंस से किया हो तो पॉलिटिकल साइंस से होना चाहिए। अगर पीजीटी आपने साइकोलॉजी से किया तो साइकोलॉजी से होना चाहिए। पीजीटी अगर आपने होम साइंस से किया हो तो होम साइंस से होना चाहिए। और यहाँ पे पीजीटी अगर आपने मैथमेटिक्स से किया होगा तो या तो फिर मैथमेटिक्स से होगा या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स से यहाँ पे कराया जाएगा। अगर पीजीटी आपने फाइन आर्ट्स से किया हो तो फाइन आर्ट्स से कराया जाएगा। अगर आपने पीजीटी फिजिक्स से किया होगा तो physics, electronics, applied physics and न्यूक्लियर फिजिक्स की बात यहाँ पे की जा रही है। साथ ही साथ यहाँ पे पीजीटी आपने केमिस्ट्री से किया तो केमिस्ट्री या होगा या फिर बायो केमिस्ट्री होगा। अगर आपने पीजीटी बायोलॉजी से किया होगा तो जियोलॉजी होगा, लाइफ साइंस होगा। किसकी बात कर रहा है, जियोलॉजी बॉटनी होगा और जियोलॉजी और फिर लाइफ साइंस और बायो होगा। जो भी आपका हो सकता था सभी चीजों के बारे में यहाँ पे आपको एज यूजुअल दे रखा है। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं यहाँ पे किसकी बात करता है साथियों। तो यहाँ पे भी बात कर रहा है पीजीटी लेवल की, और यहाँ पे पीजीटी लेवल की किसकी बात कर रहा है साथियों, तो यहाँ पे जो पीजीटी लेवल की बात कर रहा है वो क्लास नाइन्थ से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक की बात कर रहा है, और यहाँ पे सेकंड नंबर पे पीजीटी की बात कर रहा है, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की बात कर रहा है। At least 50% marks in aggregate in any one of the following, किसी में से आपके पास 50% होने चाहिए, आपने 50% एग्रीगेट किया होगा। साथ ही साथ कह रहा है बीई और BTech computer science from the recognized university or equivalent degree or, or diploma from an institution university recognized by the government of India के अकॉर्डेंस में होना चाहिए। आगे चलते हैं, आगे इसमें क्या देख रहा है, आगे इसमें जो भी चीज हमको देखने के लिए मिल रहा है वो अब पीजीटी इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस की बात कर रहा है। साथ ही साथ इसमें देखते हैं कि अब क्या मांग रहा है इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अगर आप फिजिक्स की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, थर्टीन नंबर वाले पेज पे जब हम पहुंच जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है सीरियल नंबर थर्ड को आप ऑब्जर्व करते हैं, और पीजीटी फिजिकल एजुकेशन की अगर हम बात करते हैं तो कह रहा है bachelor in physical education BPEd और bachelor in physical education BPE और बैचलर ऑफ साइंस बीएससी और health and physical education and degree in sports with at least 55% marks as per national council of teacher education. जो भी डिमांड कर रहा है उसी डिमांड के बिहाफ पे आपके पास नॉलेज होना चाहिए। और लगा करके दे रहा है बीपीएड होना चाहिए या बीपीई, बीपीईडी होना चाहिए, जो कि 2007 में नोटिफाइड किया गया था। साथ ही साथ आगे चलते हैं, आगे देखते हैं आगे इसमें क्या इंफॉर्मेशन और आपके लिए शेयर किया गया है। एज सच कोई भी इंफॉर्मेशन अब आगे नहीं दे रहा है। अब देखिए यहाँ पे फिर से टीजीटी के बारे में दे रहा है। किसके बारे में दे रहा है साथियों, ये जो आपको दे रहा है टीजीटी के बारे में दे रहा है। किसके बारे में दे रहा है, तो ये टीजीटी के बारे में दे रहा है। और ये कहां से कहां तक का दे रहा है, कह रहा है minimum qualification for the teacher in army public school level TGT की बात करते हैं, eligibility for teaching classes class six से लेकर के टेंथ तक अगर आप पढ़ाना चाहते हैं तो वहां तक के लिए आपके पास क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए। सीरियल नंबर वन को देखेंगे, नेम ऑफ द पोस्ट को देखेंगे और ट्रेंड ग्रेजुएशन टीचर को देखेंगे, जिसको आप लोग धूमधाम से क्या कहते हैं, टीजीटी कहते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएशन टीचर। क्या होता है, ट्रेंड ग्रेजुएशन टीचर की हम बात करते हैं। इसेंशियल एंड अदर क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं, लेस टीजीटी फिजिक्स और फिजिकल एजुकेशन की बात करते हैं। फर्स्ट में कह रहा है four year integrated degree course of recognised college. किसकी बात कर रहा है, तो फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए, कहां से, रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज से। ठीक, साथ ही साथ यहां पे कर रहा है NCERT in the concerned subject at least 50% mark aggregate किया होगा। और दे करके कर रहा है अथवा post graduation with a minimum 55% mark और equivalent grade and three year integrated BEd होना चाहिए या फिर एमएड होना चाहिए। किसकी बात कर रहा है, थ्री ईयर की बात कर रहा है। साथ ही साथ हम यहाँ पे इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के साथ साथ अब यहाँ पे हम सब्जेक्ट की भी मैचिंग को देखेंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए सीरियल नंबर की बात करते हैं, सब्जेक्ट की बात करते हैं और एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं। तो क्या मैचिंग होना चाहिए, किस टाइप का मैचिंग होना चाहिए, इसको भी तो आपको ऑब्जर्व करना होता है। तो यहाँ पे ऑब्जर्व करिए, अगर हम टीजीटी संस्कृत की बात करते हैं, Sanskrit as a subject in all three year graduation, तीन साल में आपका तीनों साल संस्कृत का सब्जेक्ट होना चाहिए था। सेकंड की बात करते हैं, टीजीटी हिंदी की बात करते हैं, Hindi as a subject in all three year of graduation की बात करता है। टीजीटी इंग्लिश की बात करते हैं, English as a subject in all three year of graduation की बात करता है। टीजीटी एसएसटी की बात करते हैं तो any two of the following history, geography, economics, pol science and must be इधर हिस्ट्री और जियोग्राफी होना चाहिए। टीजीटी अगर मैथमेटिक्स की हम बात करते हैं तो बैचलर डिग्री इन मैथमेटिक्स होना चाहिए। क्या होना चाहिए साथियों? तो bachelor degree in mathematics with any two of the following subject, mathematics, physics, chemistry, economics, computer science and statistics की बात कर रहा है। टीजीटी अगर हम साइंस की बात करते हैं तो कॉम्बिनेशन की बात करिए, combination bachelor degree in science with any two of the following subject, botany, zoology, chemistry and physics की बात कर रहा है। टीजीटी कंप्यूटर साइंस की बात करता है तो बीसीए होना चाहिए और ग्रेजुएशन इन कंप्यूटर साइंस होना चाहिए, बीई और बीटेक होना चाहिए, कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस और स्लैश यहाँ पे आईटी लगा है और graduation in any subject A level course from the DOEACC से आपने इस टाइप का कोर्स भी आपने किया होगा, जो कि कहां से डील करता है, जो कि जीओआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ क्या कर रहा है, रिकॉग्नाइज्ड है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ यहाँ पे डील कर रहा है। आगे देखते हुए चल रहे हैं, आगे अब किस चीज की बात कर रहा है साथियों, ट्रेंड ग्रेजुएशन टीचर का वही क्वालिफिकेशंस की बात यहाँ पे कर रहा है, जो कि एज सच अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे किसकी बात कर रहा है साथियों, पीआरटी की भी बात कर लेते हैं। अभी आपने टीजीटी के देख लिया, पीजीटी को देख लिया, अब लास्ट यही है आपका क्या है, अब यही लास्ट आपका पीआरटी है। क्या है साथियों, तो लास्ट यही पीआरटी वाला है और इसी पीआरटी को हमको क्या करना है, इसी पीआरटी को हमको एनालिसिस करते हुए चलना है कि अब इसमें क्या मांग रहा है। सीरियल नंबर यदि वन को देखते हैं, नेम ऑफ द पोस्ट को देखते हैं, प्राइमरी टीचर्स की बात करता है, किस किस लेवल के टीचर की बात करता है, तो जो प्राइमरी लेवल के टीचर होते हैं जिसको हम पीआरटी का टीचर कहते हैं उसी की बात कर रहा है। कह रहा है essential qualification and other requirements less than PRT physical education की अगर हम बात करते हैं, when we are going to talk about the essential qualification, the essential qualifications are first number graduate holding bachelor degree with at least 50% mark in the concerned subject. किसकी बात कर रहा है साथियों, तो जो कंसर्न सब्जेक्ट में, जिस सब्जेक्ट में आपने किया होगा उसी सब्जेक्ट की बात यहां पे कर रहा है। Combination of subject and aggregated की बात करता है। सेकंड में बीई, बीईएल, बी ईडी आपने किया होगा टू ईयर का, या फिर आपने डीएलएड किया होगा, और यहां पर दे रहा है आपने बीएड किया होगा, बीएड किया होगा, पीडीपी ईटी किया होगा आपने, या फिर इसके समकक्ष आपने कोई भी एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया होगा। अगर आप पीआरटी फिजिक्स एजुकेशन की बात करते हैं तो bachelor degree mean physical education as the electric subject 50% marks से, इलेक्टिव सब्जेक्ट से, या फिर आपने 50% मार्क्स से इसको भी किया होगा। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इसमें किस किस सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन, कैसे आपको सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन यहाँ पे प्रोवाइड करके रखा गया है। तो साथियों एज सच यहाँ पे देखते हैं कि कुछ दिया है, कुछ शो नहीं कर रहा है। जो भी इंफॉर्मेशन था साथियों इससे रिलेटेड वो सभी इंफॉर्मेशन मैंने आपके सामने यहाँ पे क्या कर दिया, एक एक करके एक एक इंफॉर्मेशन को मैंने आपके सामने यहाँ पे रख दिया। अब जो आपको कह रहा था ब्लूप्रिंट, वही ब्लूप्रिंट यहाँ पे क्या कर रहा है साथियों, वही ब्लूप्रिंट यहाँ पे आपको शो कर रहा है। तो साथियों आपने देखा कि आर्मी से रिलेटेड TGTPGT और पीआरटी जो भी आपका इंफॉर्मेशन था, हर एक इंफॉर्मेशन को आपके सामने यहाँ पे यूथ कंपटीशन टाइम के द्वारा शेयर करने का डेफिनेटली प्रयास किया गया। साथियों अगर आपको लगता है कि ये इंफॉर्मेशन आपके सभी भाइयों बहन के पास होना चाहिए तो आप इसको क्या करेंगे, आप अपने इसको फ्रेंड सर्कल में भी शेयर करेंगे, क्योंकि इसके मैंने डिटेल एनालिसिस किया। यदि आप पढ़ने बैठेंगे तो आपका आधा घंटा से एक घंटा टाइम जाएगा, और इस चीज को मैंने आपको जल्दी जल्दी में लगभग आधे घंटे से कम समय में मैंने आपको एक एक बातें यहाँ पे खोल करके रख दिया। अगर कोई भी बातें आपको समझ में नहीं आई तो आप क्या कर सकते हैं, हमारा कमेंट सेक्शन ओपन होता है साथियों, आप कमेंट सेक्शन में उस चीज को डाल देंगे तो उसका क्या किया जाएगा, उसका विलफुली कॉग्निजेंस लिया जाएगा और उसका भी रिप्लाई आपके सामने किया जाएगा। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।